Hello everyone, welcome back. So आज के वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम product में lightandshadow यूज़ करें। तो उससे पहले हम कैसे product बनाएं, मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारे वीडियोस में दिखाया कैसे हम ड्रॉ कर सकते हैं product. सो, आज मैं एक चीज़ आपको दिखाता हूँ कि isometric व्यू से कैसे ड्रॉ करें। तो जैसे आपको पता होगा कि जैसे टू पॉइंट हम यूज़ करते हैं, मान लीजिए सपोज पॉइंट वन पॉइंट टू, तो product जैसे क्यूबॉइड बनाते हैं, तो अभी हम कनेक्ट करते हैं पॉइंट को टूवर्ड्स राइट पॉइंट के एक साइड हमने विड्थ ले लिया, एक साइड हमने डेप्थ लिया। अगेन मैं लाइट लाइट ड्रॉ कर रहा हूँ। तो राइट, तो जैसे जैसे ये थोड़ा सा देखोगे जितना कॉर्नर में जाएगा शिफ्ट होगा उतना ज़्यादा हमें ये नैरो होता जाएगा। जैसे मैं इसका लेंथ बढ़ाऊँ तो ये ऑटोमेटिक मेरा, क्योंकि टूवर्ड्स कॉर्नर पॉइंट जाना है तो धीरे धीरे हाइट छोटा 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 एक पॉइंट पे वैनिश हो जाएगा, राइट। तो isometric व्यू में क्या होता है, एज्यूम करें इस दोनों पॉइंट को बहुत दूर ले लें आप, लाइक डिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर लें, तो वो अब क्या होने लगेगा, पैरेलल होने लगेगा। तो जैसे वर्टिकल लाइन पैरेलल है हमारा, ये भी पैरेलल। अब ये लाइन टुवर्ड्स पॉइंट, जो पॉइंट काफ़ी दूर हो गया तो अब ये लाइन भी हमारा पैरेलल होने लगेगा। सेम उसके परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करना है हमें जो कि उसका डेप्थ डिफाइन करेगा। तो जैसे पॉइंट सेम ये सब भी पैरेलल। सो इसका भी जैसे फोर्थ फोर कॉर्नर है टॉप का, सेम बॉटम का भी आप निकालें, लाइट लाइट ड्रॉ कर लो, तो ऐसे जब ज्वाइन करोगे तो you will get the fourth corner, correct. तो ऐसे हमें अलग अलग ड्रॉ करने में इसको रिमूव कर देता हूँ। तो हम अलग अलग ऑब्जेक्ट बनाते हैं इसमें और कैसे उसमें shadow क्रिएट करते हैं वो देखते हैं। सो, अलग अलग शेप्स जैसे ये हो गया, सपोज कोई और है, पहले कुछ क्यूबॉइड्स बनाते हैं, फिर हम धीरे धीरे कॉम्प्लिकेटेड शेप की तरफ जाएंगे। तो पहले थोड़ा सिंपल ऑब्जेक्ट पे देख लो आप। आप कहीं भी बनाओगे तो ध्यान रखें कि उसी एंगल में ड्रॉ कर लो आप लाइन। अब उससे पैरेलल, सारे लाइन पैरेलल लाइन।
मैंने एक वीडियो ऑलरेडी पहले अपलोड किया हुआ है कि how to draw different products तो आप देख सकते हो मैं और भी वीडियोस अपलोड कर लूँगा। सो, किसका साइज़ लाइक हाइट किसका छोटा है किसका ज़्यादा है किसका डेप्थ ज़्यादा है तो ऐसे आप टाइप के बहुत सारे इसमें ड्रॉ कर लो। इसमें मेन चीज़ ये है कि आपको कोई पॉइंट का टेंशन नहीं लेना आप कहीं भी ड्रॉ कर सकते हो कोई भी साइज़ का कितना कॉर्नर भी ड्रॉ कर सकते हो। तो बस आपको लाइंस जो है वो सही करना और आपको फोर्थ कॉर्नर हमेशा फाइंड आउट करना है shadow के लिए। तो ये हमारा कंस्ट्रक्शन लाइंस होंगे राइट। वो मैं भी अब बाद में इरेज कर लूँ जब shadow ड्रॉ करोगे उसके बाद, ठीक है। जैसे कोई ऑब्जेक्ट होलो है तो उसमें कैसे अलग बनेगा, आ, कोई अगर सॉलिड है तो उसका shadow कैसे बनेगा, ये सब अभी हम इसमें देखेंगे हम। तो अब क्या करें, मान लीजिए इसमें से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सपोज, सो फोर पॉइंट से ऊपर फोर पॉइंट से नीचे, करेक्ट। अब दो चीज़ आपको सोचना है, एक हमें चाहिए लाइट और एक चाहिए लाइट वैनिशिंग पॉइंट। सेम उसी तरह सोचिए लाइट कहाँ से आ रहा है, तो ऊपर के जो फोर पॉइंट्स हैं वहाँ से कोई भी एक डायरेक्शन में इंस्टेड ऑफ बस इस लाइन को छोड़ के आप थोड़ा सा डायरेक्शन जो है चेंज करें। मान लो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ एक लाइन, अब इस कॉर्नर से मैं पास कर रहा हूँ वो, राइट। सेम ऊपर के जो फोर पॉइंट्स हैं आपको उसी कॉर्नर से सबको पार लाइक इस लाइन से पैरेलल फोर लाइंस पास करना है, ऐसे स्ट्रेट लाइक उस लाइन से पैरेलल, ठीक है। चार कॉर्नर से चारों लाइन ड्रॉ करें, लाइट लाइट हो गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप थोड़ा लाइट लाइट ड्रॉ करें। फिर आपको जो बॉटम है उसी से भी अब इस लाइन को इग्नोर करके कोई एक एंगल में, जैसे मान लो मैं इस एंगल से ड्रॉ कर रहा हूँ, तो अगेन बॉटम के फोर पॉइंट्स, तो फर्स्ट सेकंड अगेन पैरेलल इस लाइन से वन टू थ्री फोर। तो अब देखो दिखा देता हूँ मैं कि कहाँ पे हमारा पॉइंट है। तो फर्स्ट जैसे सपोज ये फर्स्ट पिलर है या लाइन है, उसके फर्स्ट पॉइंट जो लाइन है और बॉटम के लाइन जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे एक पॉइंट आपको मार्क करना है। सिमिलरली सेकेंड लाइन जा रहा है, सेकेंड कॉर्नर जहाँ पे आया वहाँ पे एक थर्ड सेकेंड पॉइंट। सिमिलरली अगर इसको हम थर्ड कंसिडर करें तो ये लाइन देखिए ऊपर से लाइन जा रहा है, बॉटम से लाइन जा रहा है, तो थर्ड पॉइंट और ये फोर्थ। तो अगर ये हमारा product है तो इसमें अगर मैं लाइन ड्रॉ करूँ तो ये भी एक काइंड ऑफ स्क्वायर बनेगा मेरे पास। जो भी शेप है हमारा टॉप का उसी साइज़ का हमें बॉटम मिलेगा उसका। तो जो shadow होगा मेरा, अगर मैं इसको करूँ फाइनल, तो जो मेरा पेन जो ड्रॉ कर रहा हूँ वो shadow लाइंस है। अगर मेरा product सॉलिड है, मैं और भी होलो product बना के दिखाता हूँ कि उसमें क्या shadow होगा अगर ये एम्प्टी हो एक साइड से तो, या टॉप से कोई भी साइड से। तो ये मेरा जो है ऑब्जेक्ट का जो shadow बनेगा वो इस फॉर्म में बनेगा इस पर्टिकुलर क्यूबॉइड का। डेफिनेटली यहाँ पे आप लाइट के ऑपोजिट है तो ये थोड़ा सा वैसे आप शेडिंग कर सकते हो उसमें। होपफुली आपको समझ में आया होगा। और मैं दो तीन और बनाता हूँ। जैसे मान लो अब इस ऑब्जेक्ट के जैसे एक मैच बॉक्स होता है, मान लो उसका जो अंदर का जो पार्ट है वो हटा दिया आपने, तो एक एम्प्टी बॉक्स होगा जो कि होलो होगा, तो इसमें हमें ये कॉर्नर विजिबल होगा। तो सपोज ये हमारा एक क्यूबॉइड है जो कि होलो है, तो इस लाइन अब ऊपर से हमें जैसे पॉइंट है सेम जैसे उसमें किया, मान लो मैं इसमें डायरेक्शन चेंज कर रहा हूँ, instead of going this way मैं इस चेंज कर देता हूँ suppose line, so line one same parallel two three four, सारे इस लाइन से पैरेलल आप ड्रॉ करें। अब सेम बॉटम से भी कोई भी एंगल वन पैरेलल सारे थ्री फोर, ठीक है। अब जैसे देख सकते हो फर्स्ट पॉइंट मिला यहाँ पे, तो first point one, point two, point three, point four, क्योंकि ये अब होलो है तो इसमें जो shadow बनेगा वो इसके अंदर भी हमें दिखेगा। तो फर्स्ट हम बाहर का ड्रॉ करते हैं, जैसे इसमें दिख रहा है shadow सेम इसमें भी दिखेगा आउटसाइड। ये पॉइंट यहाँ पे जा रहा है कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे जैसे पूरा ड्रॉ नहीं करना हमें, तो shadow वाला पार्ट, ठीक है। अब जैसे देखिए इसमें भी जैसे ये लाइट को ये वाला पार्ट ब्लॉक कर रहा है, क्योंकि लाइट के अगेंस्ट जैसे shadow इस साइड आ रहा है तो ये लाइट के अगेंस्ट है, सेम ये भी लाइट के अगेंस्ट है।
करेक्ट। सो देखिए यहाँ पे लाइट आ रहा है, तो यहाँ पे जो है अब shadow फॉर्म होगा, उस पार्ट का shadow जैसे यहाँ पे गिर रहा है सेम अंदर भी गिरेगा वो पार्ट। ये इनसाइड होलो है इसलिए हमें ये shadow दिख रहा है, अदरवाइज हमें विजिबल नहीं होता वो। राइट। सो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा कैसे हमें फोर पॉइंट को ऐसे क्रॉस करना है और कैसे ऑब्जेक्ट को पहले होलो दिखाना है और होलो product का कैसे हमें shadow निकालना है। सेम अगर इसको भी मैं ऐसे कुछ कन्वर्ट करूँ सेम फोर लाइंस, और एक चीज़ अगर मान लो इसी लाइन के पैरेलल लो, जैसे अभी मेरा लाइन ये पैरेलल नहीं है, ये भी पैरेलल नहीं है, अगर मैं एक लाइन मान लो ऊपर का जैसे फोर कॉर्नर है ड्रॉ किया, वन पैरेलल थ्री फोर, करेक्ट, ये सब पैरेलल है। अब मैं इसी लाइन को कंसिडर करूँ सपोज shadow के लिए, मैं अदरवाइज हम जैसे एंगल में लेते हैं, कोई भी एंगल बना लेके सपोज इसको ही मैं एक्सटेंड करूँ सेम वन टू, तो जैसे इधर भी सेम उसी लाइन में है तो विजिबल नहीं होगा, तो जहाँ पे पॉइंट आया वैसे ही इसको ज्वाइन करें, सेम ये भी जहाँ पे पॉइंट आया वहाँ पे ज्वाइन होगा। तो जो हमारा shadow है इसमें वो सिर्फ इतना ही विजिबल होगा हमें। तो ये भी टेक्निकली ठीक है, जहाँ पे आपको थोड़ा जल्दी बनाना है shadow, इतना ज़्यादा टाइम नहीं है, वहाँ पे आप ऐसे कर सकते हो। और ये जो product के ऑपोजिट साइड है, लाइक लाइट के ऑपोजिट, सेम इसमें भी ठीक है। थर्ड फोर्थ जो पॉइंट है वो मार्क कर लिया। अब क्या होगा, जो पूरा जो इनसाइड वाला पार्ट है जैसे आप देख सकते हो, इसका shadow जिस तरह यहाँ तक आ रहा है, इसका shadow भी यहाँ तक आएगा, तो ये वाला पार्ट भी हमें ऐसे डार्क करना पड़ेगा।
तो इसलिए अगर आपको ऐसे एंगल क्रिएट करना हो तो हमेशा एंगल चेंज कर लो। तो इस तरह की आपको बहुत सारे कि पहले क्यूबॉइड्स ड्रॉ करो ऐसे आप। मान लो कि इसका शेप थोड़ा डिफरेंट है, सपोज मैं एक क्यूबॉइड ड्रॉ करता हूँ यहाँ पे, फिर उसको मैं चेंज कर देता हूँ थोड़ा एंगल, लाइक टॉप का एक जो टॉप है मैं अगर उसको पहले ड्रॉ करें object, same fourth point find out कर लूँ। अब मान लो कि सेंटर से मुझे पीक देना है सपोज, तो एक लाइन दिया, कहीं भी आप ड्रॉ कर लो, ऐसे जरूरी नहीं सेंटर हो। मैं सपोज यहाँ पे एक लाइन पीक ऐड करूँ तो यहाँ पे मैं सपोज थोड़ा ट्रायंगल एंगल दूँ, सेम अब गाइडलाइन लूँगा मैं, सो यहाँ पे भी गाइडलाइन और इस साइड भी मुझे ज्वाइन करूँगा। तो ये मैंने रैंडमली अपने हिसाब से चेंज कर दिया उसका टॉप का शेप। तो अब इसमें भी क्या होगा, जैसे मैंने टॉप का शेप इसको अभी जैसे कंस्ट्रक्शन लाइन जो लाइन है यहाँ पे इसको ऐड करें, ड्रॉ करें, क्योंकि हम shadow में भी जो है वो पीक हमें विजिबल होगा। तो एज आई सेड कि अब जैसे इसमें लाइन लिया था हमने फोर फोर, कोई भी एंगल में आप ड्रॉ कर लो, जैसे मैं इस फोर पॉइंट से लाइन ड्रॉ करूँगा, one parallel parallel four points. अब बॉटम से भी जो भी एंगल में चाहिए पैरेलल, करेक्ट। तो अभी जो shadow होगा मेरा फर्स्ट पॉइंट, जैसे दोनों का जहाँ पे इंटरसेक्ट हुआ, सेकंड, थर्ड, तो अब जैसे नीचे देख सकते हो अभी ये रेक्टेंगल बन रहा है। अगर क्यों इसको हम इग्नोर कर दे टॉप वाला पार्ट तो इसका shadow ऐसा बनेगा। बट अब इसमें क्या है, पीक है सेंटर में, तो इसको भी मैं इस पॉइंट से एक ऐड करूँगा लाइन, सेम पैरेलल, राइट। तो देखिए जो कंस्ट्रक्शन लाइन है यहाँ पे स्ट्रेट लाइन, इस पॉइंट को अगर मैं ऐड करूँ स्ट्रेट लाइन, लाइक सॉरी <clears throat> उस ऑब्जेक्ट के जो लाइन है वहाँ से अगर मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँ तो मुझे जहाँ पे इंटरसेक्ट होगा वो वहाँ पे पीक मिल जाएगा उसका। तो जो टॉप shadow भी है, shadow में भी हमें वो ट्रायंगुलर जो शेप है वो विजिबल होगा। तो new point for this peak and उसको मैं फ्री एंड, जैसे मैंने ड्रॉ किया यहाँ पे free end, free end, diagonal straight line, तो यहाँ पे भी मैं स्ट्रेट लाइन से ऐड करूँ तो अभी जो मेरा shadow है वो कुछ ऐसा मिलेगा मुझे, देखिएगा।
ठीक है, फिर डेफिनेटली ये हमारा <clears throat> ऑपोजिट साइड है लाइट के। राइट तो हमारा shadow इस पर्टिकुलर जो शेप है उसका shadow ऐसे बनेगा। सो आई होप आपको कुछ कुछ समझ में आया होगा कि shadow कैसे फॉर्म हो रहा है। तो हम और कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट की तरफ लाइक शिफ्ट होंगे धीरे धीरे। तो आप पहले जो बेसिक्स या बेसिक ऑब्जेक्ट पहले आप ड्रॉ करो, क्यूबॉइड्स बनाओ अलग अलग साइज के, अलग अलग एंगल में, जैसे मैंने पीक ऐड किया, आप साइड में पीक ऐड करके देखो। तो फिर जैसे आप हम कर्व ऑब्जेक्ट और थोड़ा सा डिफरेंट टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट चाहेंगे तो उसमें हमें क्या होगा, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। डायरेक्ट आप स्विच करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और समझ नहीं आएगा कि कहाँ पे मुझे लाइक कहाँ पे आपको जो है shadow का जो लाइन है कहाँ पे फॉर्म हो रहा है और कैसे बन रहा है। तो स्लोली थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे हम, धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे। So thank you so much for watching. कुछ भी आपको डाउट लगे कोई भी ऑब्जेक्ट में, कोई भी shadow, कोई भी इसमें प्रॉब्लम या कोई और टॉपिक में भी, ह्यूमन फिगर लाइक perspective, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ, मैं उसके रिलेटेड वीडियो बना दूंगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। So thank you so much, see you soon with a new video. Take care and goodbye.